Now two finger test को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला आया है। क्या है टू-फिंगर टेस्ट, क्या होता है, इस क्यों किया जाता है, जानेंगे इस बारे में। सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया है ये जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि टू-फिंगर टेस्ट होता क्या है। टू-फिंगर टेस्ट में डॉक्टर द्वारा ये जांच किया जाता है कि महिला सेक्सुअली एक्टिव है या नहीं। अब आप कहेंगे कि ये क्यों किया जाता है? किसी रेप पीड़ित महिला को लेकर रेप हुआ है या नहीं हुआ है ये जांच करने के लिए टू-फिंगर टेस्ट किया जाता था। नाउ अब तक तो यही किया जाता था। 31 अक्टूबर को जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने ये कहा कि इस टेस्ट का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। रेप हुआ है या नहीं हुआ है ये जानने के लिए उसकी सेक्सुअल हिस्ट्री को जानना कोई ज़रूरी नहीं है, इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। इसको लेकर उन्होंने फैसला किया कि टू-फिंगर टेस्ट को बैन किया जाएगा और इसको करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आप कहेंगे कि ये चर्चा में क्यों है? राज्य सरकार बनाम शैलेंद्र कुमार राय, इस केस में टू-फिंगर टेस्ट को आधार मानते हुए रेप के आरोपियों को बाइज्जत बरी कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को पलटकर आरोपी को दोषी माना है और साथ ही और साथ ही मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई जाने वाली टू-फिंगर टेस्ट को सिलेबस से हटाने का आदेश दिया है। ऐसा ही एक केस 2013 में लीलू राजेश बनाम हरियाणा राज्य के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने टू-फिंगर टेस्ट को असंवैधानिक घोषित किया था।